Hello friends, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे ही होंगे। स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल IVME में। मैं आज आपको कंप्यूटर के बारे में बताने जा रहा हूं। आई होप मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं आज बात करने जा रहा हूं कंप्यूटर से रिलेटेड खास जानकारी जो शायद आपको जाननी बेहद ज़रूरी है। मेरी ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो मैंने काफ़ी सोचने के बाद बनाया है। कंप्यूटर को जानना आज के युग में बहुत ज़रूरी है और कई ऐसे बच्चे हैं, कई ऐसे छात्र छात्राएँ हैं जो कि कंप्यूटर के जानकारी से अनभिज्ञ हैं या कंप्यूटर को नहीं जानते या कंप्यूटर चलाना नहीं जानते, तो ये वीडियो उनके लिए है। तो ये वीडियो देखने के बाद आप भी कंप्यूटर से परिचित हो जाएंगे। कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहूँगा। अक्सर देखा गया है कि कंप्यूटर क्लासेस या फिर कंप्यूटर से जुड़ी जानकारी इंग्लिश के माध्यम से ही आपको सार्वजनिक की जाती है, जिसकी वजह से हिंदी वर्ग के छात्र छात्राएँ या हिंदी वर्ग के लोग हैं वे कंप्यूटर के बारे में नहीं जान पाते या फिर वे जानने में असमर्थ हो जाते हैं। तो ये वीडियो मैंने खास उन लोगों के लिए बनाई है। आज के युग में कंप्यूटर का कितना महत्व है ये तो आप सभी जानते ही होंगे, क्योंकि हर विभाग और हर संस्थान में आज के समय में कंप्यूटर से ही काम होता है। बिना कंप्यूटर के आज के समय में कुछ भी संभव नहीं है। शुरू करते हैं दोस्तों कंप्यूटर से जुड़ी जानकारी। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं कि कंप्यूटर क्या है। कंप्यूटर एक विद्युत यंत्र है जिसकी मदद से हम गणितीय गणना और तार्किक संकुचन से संबंधित विषयों पर बिना गलती के काम कर सकते हैं। कंप्यूटर डेटा लेता है, निर्देशों की एक सूची के अनुसार उन्हें संसाधित करता है और इसलिए प्रसंस्करण के परिणामों को संग्रहित करता है। वे परिणाम को हमेशा के लिए संग्रहित कर सकते हैं। आगे एक प्रश्न उठता है कि कंप्यूटर को किसने बनाया, तो चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पिता कहा जाता है। आगे हम जानते हैं कंप्यूटर के उपयोग के बारे में। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो सूचना या डेटा में हेरफेर करता है। इसमें डेटा को स्टोर करने, पुनः प्राप्त करने और संसाधित करने की क्षमता है। आप पहले से ही जान सकते हैं कि आप दस्तावेजों को टाइप करने, ईमेल भेजने, गेम खेलने और वेब ब्राउज करने के लिए कंप्यूटर का उपयोग कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स का उपयोग इनपुट प्रक्रिया और फिर आउटपुट डेटा के लिए करता है। डेटा के इनपुट का अर्थ है कीबोर्ड से जानकारी पढ़ना, हार्ड ड्राइव या स्टोर सेंसर जैसे डिवाइस, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में निर्देशों का पालन करके कंप्यूटर डेटा को प्रोसेस या परिवर्तित करता है। डेटा को स्टोरेज डिवाइस में सेव किया जाता है, डिस्प्ले पर दिखाया जाता है या दूसरे कंप्यूटर पर भेजा जाता है। कंप्यूटर को एक साथ जोड़ा जा सकता है, जैसे इंटरनेट जैसे नेटवर्क बनाने के लिए, जिससे कंप्यूटर एक दूसरे के साथ संवाद कर सके।
कंप्यूटर का कार्य। Computer basically input, process, output और डेटा को सेव और स्टोर करता है। कंप्यूटर के भाग। मुख्यतः कंप्यूटर के दो भाग होते हैं, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर वैसे भाग हैं जिन्हें हम छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, तथा सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर वैसे भाग हैं जिन्हें हम छू नहीं सकते, उन्हें केवल हम इस्तेमाल कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे इंसानी शरीर होता है और इंसानी शरीर बिना आत्मा के काम नहीं करता, उसी तरह कंप्यूटर के हार्डवेयर जो हैं वो बिना सॉफ्टवेयर के काम नहीं कर पाते। हार्डवेयर के अंतर्गत मुख्यतः इन डिवाइसों को जाना जा सकता है: input device, output device, storage device, CPU. Software के अंदर दो भाग होते हैं, पहला सिस्टम सॉफ्टवेयर या ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा application software. System software या ऑपरेटिंग सिस्टम उन्हें कहते हैं जिनके द्वारा हार्डवेयर डिवाइसों को जीवित किया जाता है। इन्हें हम आत्मा के जैसा समझ सकते हैं। Application सॉफ्टवेयर वैसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिनकी मदद से हम कंप्यूटर पे अपने काम को आसान बना सकते हैं। यह application सॉफ्टवेयर बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के application सॉफ्टवेयर को चलाया नहीं जा सकता है, इसलिए ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत महत्वपूर्ण है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में। आगे हम बात करते हैं कंप्यूटर पार्ट्स के बारे में, जिनकी मदद से एक संपूर्ण कंप्यूटर सिस्टम का निर्माण होता है। वो पार्ट्स हैं सीपीयू। सीपीयू का full form central processing unit होता है। उसके बाद आता है मॉनिटर। मॉनिटर पे हम आउटपुट डिस्प्ले देख सकते हैं। उसके बाद आता है कीबोर्ड। कीबोर्ड पे हम कुछ भी टाइप करके डेटा को कंप्यूटर में इनपुट कर सकते हैं ताकि वो डेटा आगे प्रोसेस हो सके। उसके बाद आता है माउस। माउस एक पॉइंटर डिवाइस है जिसकी मदद से हम किसी एक पॉइंट पे क्लिक करके कमांड दे सकते हैं। उसके बाद आगे की बात करें तो आता है CPU hardware parts. CPU hardware parts में हम बात करेंगे सीपीयू के अंदर के पार्ट्स के बारे में, जो कि सेंट्रल प्रोसेसिंग के अंदर के पुर्जे होते हैं। पहला होता है मदरबोर्ड, दूसरा होता है हार्ड डिस्क, तीसरा रैम, चौथा प्रोसेसर, पांचवा सीपीयू फैन, छठा डीवीडी राइटर, सातवां इंटरनल कार्ड। इंटरनल कार्ड हम कई तरह के लगा सकते हैं, जैसे ग्राफिक्स कार्ड, साउंड कार्ड इत्यादि। आगे हम बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर की। तो ऑपरेटिंग सिस्टम या सिस्टम सॉफ्टवेयर में दो भाग होते हैं, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम तथा लिनक्स। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो ये यूज़र फ्रेंडली होते हैं। इस पे जो यूज़र होता है, कहने का तात्पर्य है कि जो इस सिस्टम को यूज़ करता है, मतलब जिस कंप्यूटर पे आप काम करते हैं, वो काफ़ी ही दोस्ताना होता है। आगे हम बात करते हैं लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की। तो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम भी एक तरह का कमांड लाइन ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसमें कमांड के ज़रिए भी आप काम कर सकते हैं और ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के ज़रिए भी काम कर सकते हैं। ये सभी ओपन यूज़र इंटरफेस है। इसमें आप अपने तरफ से कुछ बदलाव कर सकते हैं अगर आपको जानकारी है ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में तो। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम कई भागों में बढ़ चुका है। शुरुआत इसने विंडोज़ 95 से की थी और आज लगभग विंडोज़ 10 तक जा चुका है। जहाँ तक विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यह एक लाइसेंस सॉफ्टवेयर होता है, इसका लाइसेंस आपको लेना पड़ता है। आगे बात करता हूँ विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम की। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जब शुरू हुआ था तब यह कमांड लाइन इंटरफेस था, मतलब कि इसमें आपको ग्राफिक्स कुछ दिखाई नहीं देता था, सिर्फ और सिर्फ कमांड के माध्यम से आप सिस्टम को यूज कर सकते थे, अर्थात कमांड के माध्यम से ही आप उस कंप्यूटर पे काम कर सकते थे, जो कि यूज़र फ्रेंडली नहीं था, मतलब दोस्ताना नहीं था। आपको अगर कमांड मालूम है तो ही आप काम कर पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं कर पाएंगे। उसके बाद धीरे-धीरे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में बदलाव किए गए और कई वर्षों के बाद फिर विंडोज़ 95 आया, जो कि एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस था और यह तकरीबन कुछ दोस्ताना था, मतलब आप इसमें चित्र के माध्यम से आप इस ऑपरेटिंग सिस्टम को देख सकते थे और इसे यूज कर सकते थे। उसके बाद कई वर्षों तक एक्सपेरिमेंट होते रहे और विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में बदलाव होता रहा और यह अब विंडोज़ 10 तक जा चुका है, जिसमें आपको ग्राफिक्स काफ़ी अच्छा मिलेगा और काफ़ी ऐसे बदलाव किए गए हैं ताकि यूज़र को काम करने में आसानी हो सके। आगे हम बात करते हैं लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की। तो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम भी एक तरह का कमांड लाइन ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसमें कमांड के ज़रिए भी आप काम कर सकते हैं और ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के ज़रिए भी काम कर सकते हैं। शुरुआत के दौर में यह भी कमांड लाइन इंटरफेस ही था, लेकिन बाद में इसे ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में बदला गया। लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में भी कई प्रकार हैं, जैसे लिनक्स, रेड हैट, उबंटू, ये सभी ओपन यूज़र इंटरफेस हैं। इसमें आप अपने तरफ से कुछ बदलाव कर सकते हैं अगर आपको जानकारी है ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में तो। आगे बात करता हूँ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वैसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम में चलाए जाते हैं और इसकी मदद से आप अपने काम को और भी आसान तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि उदाहरण के तौर पर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, फोटोशॉप और मूवी मेकर। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में आप ऑफिस से रिलेटेड काम कर सकते हैं।
फ़ोटोशॉप में आप फ़ोटो एडिटिंग का काम कर सकते हैं। मूवी मेकर में आप मूवी से रिलेटेड एडिटिंग का काम कर सकते हैं। आई होप सो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ ही साथ बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं आगे भी कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो बनाता रहूँगा। धन्यवाद।